हलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल विहार विजली विभाग भरती एक बार फिर से चर्चा में हैं दो मन्त पहले लगवग एक नोटिफिकेशन आया था बिये स्पीसियल के तरब से जूनियर इंजिनियर और टेक्निसियन की भरती को ले करके लेकिन उसका लिंक उपें नहीं हो पाया था किसी कारण बस जिसके कारण यह फोर्म फ़ीलप नहीं हो पाया था वही फिर से एक बार चर्चा में है कि सका फोर्म 15 जून से बढस war जाएगा ऐसा यूटूब के माधयम से न्यूज चैनल के माधियम से और पेपर के माधियम से सुनने को मिला होगा सबसे पहले हम आपको बता दे कि दखिए ये इसका ओफिसियल साइट है और इसका requirement news में अगर हम लोग जाते हैं तो requirement news में कोई भी ऐसा notification नहीं है जिससे आपको पता चले कि ये form 15 जून से भराएगा ही और दूसरी बात है कि इस भरती का सबसे बड़ा मुद्दा है कि जूनियर इंगिनियर का जो seat है 40 seat वो सिर्फ 40 ही रहेगा या फिर बढ़ाया जाएगा लोगों में ये आसा था लोगों को कि reopen जब इसका link होगा या फिर दुबारा जब इसका form भराया जाएगा तब ये 40 seat जो है ये बढ़कर 500-600 हो जाएगा ये आसा था जितने भी diploma student है electrical branch से पास आउट है बिहार से वो सभी को ये आसा था कि ये seat बढ़ा कर 600-700 हो जाएगा लेकिन सच में seat बढ़ाया जाएगा या फिर नहीं बढ़ाया जाएगा सिर्फ 40 seat पे ही आपको fight करना है इसी का जनकारी आपको इस वीडियो में हम आपको देंगे 100% सही में बढ़ने वाला है seat की नई बढ़ने वाला है इसकी जनकारी आपको हम इस वीडियो में देंगे तो आप दास तक हमारे वीडियो में बढ़े रहें और जो लोग भी नए है चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को भी दबाएं थाकि आपको अपडेट्स मिलता रहे है किसी भी परकार का जनकारी चाहिए इस वेकेंसी से रिलेटेट तो आप कॉमेंट करें कॉमेंट का रिप्लाई आपको मिलेगा और डिस्किप्शन में हमारा टेली गराम चैनल का लिंक भी है वहां से जाके चैनल को जोईन करें और कोई भी समस्य हो उस पूछ सकते हैं देखिए आज का ही एक पेपर का कटिंग है कि 15 जून से 15 जुलाई तक ऑनलाइन अवेदन लिये जाएंगे बिजली कमपनी के 26 सो से अधिक पदों पर बहाली जल्द यही बिए स्पीसियल का वैकेंसी का डिटेल्स इसमें लिखा गया है कि कौन से पद में कितना सीट है देखिए यहां पर टेकनिसियन ग्रेट 3 का 2000 पद है जुनियर एकांट का 300 पद है और कलर कड कि i security का स्टो इस सिस्टेंट का सी है साया का अभयाँ यह कशलल ऑर कनिया वियनता का 40 अन्य सिल्फ 40 सीट यह पर यह हibl pase और आज का है इसका मतलब यह है कि यह जो जानकारी दिया गया यह कहीं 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 कमपणी के दिया गया है क 처ई साइट पे दिया गया है नहीं कि साइट से निकाल लिया यह कमपणी से ही जनकारी लिया हुआ कि 15 जून से इसका फोम भराय जाए इसमें देखिए साब साफ लिखा है कि विजिली कमपणी के 26 सोई अधिक पदो पर बहाली जल्द होगी इसकी त्यारी विदली कमपणी मुख्याले ने शुरू कर दी है तो यह जनकारी पेपर वाले लाये कहां से कही नगई कमपणी से जनकारी लिया होगा इसमें बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कमपणी के अनुवांसिक साउथ बिहार और नोच बिहार distribution company बिहार state power transmission company सामिल है अधिकारियों के मताबित 15 जून से 15 जुलाई तक online अवेदन लिये जाएंगे अगस सितंबर में परिच्छा होगी बिहार state power holding company ने मंगल वार को 15 जून से online अवेदन लिये जाने का मंजूरी दी है notification एक से दो दिन में जारी कर दिया जाएगा इसका मतलब है कि आप company से पता करके इसमें लिख रहे हैं कि 15 जून से इसमें link open कर दिया जाएगा और भराया जाएगा यहां पर यह भी लिखा है कि मार्च में निकली थी इसकी भरती बहाली के लिए मार्च में बिजापन निकाला गया था लेकिन तकनिकी कारण हुआ अचार संगिता के कारण बहाली अस्थगित कर दी गई थी तो साब साब आपको यह पता चलता है कि जो सीट था वही सीट रहने वाला है और कोई भी सीट बढ़ाने का चांस नहीं है सिर्फ 40 सीट पर ही जूनियर इंजिनियर की बहाली होगी यह पेपर में जो नियूज दिया गया है इसके अधार पर अगर आप लोग सोचें तो यही पता चलता है यही निसकर्स निकलता है कि जूनियर इंजिनियर का जो सीट है वो 40 का 40 ही रहेगा बढ़ाया नहीं जाएगा क्यांकि यह बिना जनकारी का नहीं लिखा होगा कि 15 जून से आपका फोर्म भराय जाएगा इसमें भी आप 100% सटिसफाई नहीं हो सकते हैं कि 15 जून से भराय गई जब तक आपका लिंक में साइट पे नहीं आएगा जब तक कोई उपाई नहीं है और किसी का बात पर कोई भरोसा नहीं है कि यह भराय जाएगा हां लेकिन इतना तय है कुछ लोगों से हमारी बात हुई है बिदली भी भाग में कुछ कारेरत लोग हैं उनसे भी हमारी बात हुई है इतना तय है इतना पता चला है कि यह सीट बढ़ने वाला नहीं है अगर बढ़ना होता तो फिर से नोटिफिकेशन जारी करता और उसमें लिखता कि जुनियर इंजिनियर का इतना सीट है लेकिन ऐसा कुछ सो नहीं किया गया है डायरेक्ट बोल रहा है कि लिंक ओपन होगा और आपका फोर्म जो है वो फिलप किया जाएगा तो इसमें कहां से चांस है कि आपका सीट बढ़ा तो कितने लोग सेलेक्ट होंगे इसमें सिर्फ 40 बाकी लोग कहां जाएगा तो यह बहुत बड़ा मुद्दा है